दोस्तों Pradeep Giri Update इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको ज्योमेट्री से रिलेटेड बहुत कुछ बताने वाला हूं। ज्योमेट्री से रिलेटेड मैं आपको पेपर पैटर्न, कैसे क्वेश्चन किस में आने वाले हैं, थ्योरम के क्वेश्चन कहां पे आ सकते हैं, कहां पे कौन से टाइप के क्वेश्चन आएंगे, चैलेंजिंग क्वेश्चन कहां पे आएंगे, सब कुछ बताने वाला हूं। इसलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना, पूरा का पूरा एंड तक देखना। और आपने अभी भी अगर giri tutorials को फॉलो नहीं किया होगा तो प्लीज जाके giri tutorials को आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि उसके ऊपर बहुत सारी चीजें आ रही है। तो दोनों चैनल पे हमेशा विजिट करते रहो, बहुत सारी चीजें दोनों चैनल पे आती रहेगी। चलो अब स्टार्ट करते हैं कि कैसे पेपर पैटर्न आने वाला है और क्या-क्या क्वेश्चन किसके अंदर आने वाला है। तो देखो, कोई भी अगर हम पेपर देते हैं तो सबसे पहले उस पेपर में क्या आने वाला है, किस तरह से क्वेश्चन आने वाला है, कौन सा क्वेश्चन कहाँ पे आएगा, सब चीजें अगर हमें पता रहेगी तो हम आराम से बहुत अच्छी अपनी तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन नंबर वन में आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में एक ए होगा और एक बी होगा। ऐसे पूरा का पूरा आपको लैंग्वेजेस के पेपर का चाहिए, अलग कौन से ही पेपर का चाहिए तो प्लीज आप नीचे कमेंट करना, क्योंकि पेपर के पहले अगर आपको पेपर के बारे में अगर बहुत सारी चीजें पता होगी तो आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस उसके अंदर ला सकते हो। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन रहेंगे, सब क्वेश्चन ए और बी। क्वेश्चन नंबर वन में जो क्वेश्चन नंबर वन में जो ए वाला रहेगा वो एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है दोस्तों, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपको ऑप्शन दिए होंगे, वो आप चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका रहेगा, तो डायरेक्टली आपको यहाँ पे चार मार्क्स पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा। यहाँ पे कोई ऑप्शन मतलब अलग से आपको यहाँ पे ऑप्शन मतलब कि यहाँ पे फाइव में से फोर ऐसा कोई अटेम्प्ट करने का नहीं है। फोर क्वेश्चन दिया है, पूरा का पूरा फोर आपको अटेम्प्ट करना है। आपके दिमाग में I think बैठ गया होगा। Then जो दूसरा क्वेश्चन आएगा दोस्तों वो क्वेश्चन टाइप में आएगा, उसके अंदर कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे। जैसे आप नॉर्मल क्वेश्चन को सॉल्व करते हो वैसे ही सॉल्व करोगे, बट सिंपल सा रहेगा। हो सकता है कि इसके अंदर देखो एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में हो सकता है कि आपको आइडेंटिटी, जैसे मैं ट्रिगो में कराया हूं, कहीं पे डिस्टेंस फॉर्मूला, हाँ ओरिजिन से डिस्टेंस, ऐसे इजी इजी क्वेश्चन हो। यहाँ पे भी ऐसे सिंपल क्वेश्चन, फॉर्मूले बेसिक, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होंगे। Then इसके बाद मेरे अगर आपने वन शॉट वीडियोस को भी अगर कवर किया ना तो आपके ये दोनों क्वेश्चन आराम से आपके यहाँ पे आठ मार्क्स पूरा का पूरा आपका डायरेक्ट मेरे वीडियो से ही कवर हो जाएगा। Then इसके बाद सॉल्व टू एक्टिविटी, देखो ये नया निकला है बोर्ड में, नई चीजें है कि एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन अब आने लगे हैं, पहले ऐसा नहीं होता था। अब तीन क्वेश्चंस दिए होंगे, उसमें से आपको कोई भी दो अटेम्प्ट करना है, तो तीन में से जो दो आपको बहुत ही बेस्ट लगेगा वो आप अटेम्प्ट करना। और एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है दोस्तों, दो मार्क्स का है। अगर आपने दोनों के दोनों क्वेश्चन सिस्टमेटिक अगर अटेम्प्ट किए तो आपको मिलेंगे पूरे के पूरे फोर मार्क्स। तो मतलब यहाँ पे ट्वेल्व मार्क्स का पेपर आपका अटेम्प्ट हो गया है। और एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस में कैसा रहेगा कि क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व रहता है, बस वहां पे आपको क्या करना है, फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप में दिया रहता है, कुछ नंबर्स मिसिंग रहेंगे वो आपको वहां पे फिलअप करके लिखना रहता है, उससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। Then इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, यहाँ पे फाइव क्वेश्चंस दिए रहेंगे क्वेश्चन नंबर टू के बी में। फाइव क्वेश्चंस दिए हैं, अपने को कितना अटेम्प्ट करना है? फोर, मतलब अपने पास एक क्वेश्चन जो है वो ऑप्शन में अपन रख सकते हैं और एक क्वेश्चन का अपने को मिलेगा two marks, then two multiply by four which is equal to eight. तो फाइनली यहाँ पे हमें एट मार्क्स का पार्ट अपना कवर हो गया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ट्वेंटी मार्क्स तो भाई यहाँ तक ही कवर हो जा रहा है। ट्वेंटी मार्क्स लाना बहुत बड़ा टास्क नहीं है। अगर आप मेरे सब वन शॉट वीडियोस को कवर कर दो तो आप फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी लाओगे। तो अगर फिर भी अगर आप आधा आधा अगर सबको देख लोगे तो भी आप वहां तक पहुंच सकते हो। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री ए में, और यहाँ पे फिर से थ्री बी भी है। ए में आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे, आपको एक अटेम्प्ट करना है, ये भी एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। Then यहाँ पे आपको फोर क्वेश्चन दिए हैं, आपको दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर्स आपको लिखने होंगे। और ये कैसे है कि थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन है तो टोटल ये सिक्स मार्क्स का हो गया, ये थ्री मार्क्स का हो गया। Then यहाँ पे अगर हम पहुंचेंगे, then अभी आगे अगर आओगे आप क्वेश्चन नंबर फोर में, तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपको तीन क्वेश्चंस दिए हैं। तीन क्वेश्चन में से आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है? दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। और एक क्वेश्चन दोस्तों चार मार्क्स का है, तो ये ध्यान रखना, एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का रहेगा? चार मार्क्स का रहेगा। और आपको कितने क्वेश्चन दिए रहेंगे दोस्तों? तीन क्वेश्चन दिया होगा और दो क्वेश्चन आपको क्या करना है यहाँ पे सिस्टमेटिक क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। एंड यहाँ पे अब लास्ट में एक और क्वेश्चन आप देखोगे, देखो यहाँ पे लिखा है आउट ऑफ टेक्स्ट बुक, यहाँ पे ऐसा लिखा है तो प्लीज उससे डरना मत। आप टेक्स्ट बुक के हर एक सम को प्रैक्टिस करो, आप उस सम को हैंडल कर लोगे, मेरी गारंटी है। मेरे ऊपर आप ट्रस्ट करने की कोशिश करो। अदरवाइज आप क्या करोगे पता है, उस क्वेश्चन के लिए आप कौन से भी बुक को पढ़ोगे तो आपके ये पूरे मार्क्स चले जाएंगे। और मैं अगर बोल रहा हूँ कि अगर आप सिस्टमेटिक सब चीजों करो, ये क्वेश्चन को आप इजीली हैंडल कर लोगे। Then इसके बाद solve any one out of two, मतलब यहाँ पे आपको दो क्वेश्चंस दिए होंगे, थ्री मार्क्स का ये भी क्वेश्चन है, और यहाँ पे आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, वन क्वेश्चन। अब अगर आप ध्यान से सिस्टमेटिक अगर चीजों को देखोगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री में जो आपको क्वेश्चन आएगा वहां पे आपको प्रूफ के क्वेश्चन मिल सकते हैं। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो यहाँ पे चांसेस है आपके प्रूफ के क्वेश्चन आने को, तो हो सकता है कि एक आध थ्योरम भी यहाँ पे वो लोग दे दे, इसमें या इसमें दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमें फोर क्वेश्चंस दिया है उसमें से अपने को दो ही अटेम्प्ट करना है, तो यहाँ पे आ सकता है, नीचे वाले क्वेश्चन में भी आ सकता है। Then इसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो यहाँ पे चैलेंजिंग क्वेश्चन आएंगे। अब चैलेंजिंग क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि आउट ऑफ टेक्स्ट बुक, तो यार नंबर चेंज हो सकता है, थोड़ा बहुत उसमें डेटा मिसिंग हो सकता है, कुछ अलग तरीके से एक आध लाइन वो एक्स्ट्रा ला सकते हैं, पर कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा। आउट ऑफ टेक्स्ट बुक मतलब क्या, सिलेबस से बाहर का लेसन नहीं आएगा, सब कुछ वही रहेगा। इजीली आप इस क्वेश्चन को आराम से आप हैंडल कर लोगे, प्लीज डरने की जरूरत नहीं है। आप अपने प्रीलिम्स में आप देख रहे होंगे, आप करते आ रहे हो। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव जो है आपका क्रिएटिव क्वेश्चन है, वो भी थ्री मार्क्स का है, यहाँ पे दिख रहा है, दो क्वेश्चन दिए होंगे, एक अटेम्प्ट करना है, ये भी एक सिंपल टाइप का क्वेश्चन है।
जो आपका प्रोसीजर है, बस इसलिए चीज़ों को समझते जाओ। अगर आप वन शॉट वीडियोस को अगर मेरे देख रहे हो तो बहुत अच्छे से देखोगे, चीज़ों को समझोगे सर ने कैसे फॉर्मूले लर्न करने बोला है, सर कैसे अप्लाई कर रहे हैं, तो आप चाहे क्वेश्चन थोड़ा बहुत चेंज करके भी आए तो आप इजीली आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। और क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, क्वेश्चन को ट्राई करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सको। ओके, तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks दोस्तों। और भी अगर आपको अदर सब्जेक्ट्स के रिलेटेड जैसे लैंग्वेजेस में बहुत प्रॉब्लम होता है चाहिए तो आप प्लीज, और ये पूरे के पूरे वीडियोस हर एक लेसन का, जिसमें से मैंने mensuration, coordinate geometry, trigonometry and then इसके बाद पाइथागोरस, सर्कल जो सबको बहुत ही डेंजर लगता है, पांच लेसन के वन शॉट बना दिया। अगर आपने उस वन शॉट को देख लिया बाकी आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। Then इसके बाद दो लेसन का और मैं वन शॉट बना दूंगा, then एक theorem video, then IMP question, सब कुछ आएगा। तो प्लीज वीडियो को जितना हो सके उतना लोगों तक शेयर करो और रेगुलर पढ़ाई करते जाओ। और भी अगर जो भी तुम्हारे डाउट्स होंगे, जो भी प्रॉब्लम्स होंगे, प्लीज आप वीडियो के नीचे कमेंट में आप लिख सकते हो। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।